बहुत सब गाईज, पाकिस्तान की पब्लीग ने मौल लूट लिया, इनने का पैसा वो क्या होता है, हम तो फ्री मे लेंगे मजे तो, वो गुजगे मौल के अंदर, सम लूट लिया भाईए, तो उसके उपर पाकिस्तान की पब्लीग ने क्या कुछ का है, वो भी पूल के कारोबारी ने कराची में एक मॉल खोला तबदीली आ गई पाकिस्तानियों का एक और कारनामा सामने आ चुका है मैं दिखाती हूं तुम लोगों को आहम खबर से अमल करेंगे कराची के इलाके गुलिस्तान जोहर से जहां राबिया सिटी के करीब नीजी मार के इफिताफ पर शदीद बदनस्मी देखी गई है यह हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट नाम रखाट ब्रीम बाजा पाकिस्तानियों ने एक और रफ़ा पाकिस्तान का नाम बड़े अच्छ तरीके से रोशन किया है क्योंकि यह इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है और वो आज सुबह की ही वीडियो है कि कराची के अंदर एक नए मॉल की ऑपनिंग थी पूरा मॉब इकटा हुआ हजारों की तादाद में वहां आदमी जमा हुए उन सब ने उस ओपनिंग को ठीक से होने भी नहीं दिया प्रॉपर्टी डैमेज की माल लूटा वहां पर बिखारी पाकिस्तान की ये तस्वीरे देखे कराची की है जहां एक नए मॉल की ओपनिंग हुई लेकिन गंगाल पाकिस्तानियों ने मॉल का क्या हाल कर दिया ये देखे लड़कियों को चड़ा लड़कियों को क्या वहाँ पर लड़कों को नी बक्षा लड़कों को भी चड़ा तमाम की तमाम प्रापटी को डैमेज किया और जितनी वहाँ पर चीज़े आईटम्स मौझूद थी जितनी वहाँ पर दुकाने मौझूद थी उन सब में से बहुत सी चीज़ें चुरा लिए हंगामाराई हुई है हजारों अफराद ने मार्ट पर धावा बोल दिया हंगामाराई से गुलसान जोहर और राबिया सिटी के अतराफ में शिदी ट्रैफिक जैम हो गया है गाड़ियों की लंबे खतारे लग गए इंट्रो देखके तो आप समझे गए हुगे कि वीडियो किस विशे के उपर है किस अंदर में फिर भी मैं आपको शोटकट में कानी सुना देता हूं जिसको सुनने के बाद मैं आएगा आपको मजा वा वह वह करती रहे बात बात ऐसी है कि पाकिस्तान के अंदर कोई पैसा क्यों डालेंगे कुछ विदेश में रहने वाले पाकिस्तानियों ने पैसा जमा किया और कराची के अंदर एक मॉल बनाया और यह का आगी ओपनिंग के दिन हम तुमारे को देंगे डिस्काउंट जहां पर 50 रुपे से आप चीज़े शुरू होगी जो आप आगे जहां तक जाती है वहां तक ले सकते हों तो इन पाकिस्तानी चाहिलों की दिमाग में आ गया कि हर प्रोडेक्ट मॉल के अंदर जो मिलने वाला है वो पचास सुरुपे कहीं मिलेगा और लाखों की भीड मॉल ओपनिंग के दिन पहुच गई है पुलिस वाले कंट्रोल करने की यह जाँ जो दिखा जो भी दिखा सब लेके चल दी हैं अंदर आए पुराने कपड़े फैके नही पैने और चल दी है और साथ में जो ले जा सकते थे सब ले गए पूरे मौल को तैसनेश कर दिया दो गंटे बाद तो जो मौल बनाने में 2 साल लगे थे 2 गंटे बाद से सबसे बड़ा रही है और इसका सबसे बड़ा रेजर ने बढ़ती मेहँआइद पिछए लगबग जो जो कि बहुत ज्यादा नहीं, बहुत ही ज्यादा है, जिसमें वर्ल बेंग ने काया कि पाकिस्तान में 40% से ज्यादा लोग पावर्टी रेट के नीचे जा चुके हैं, यानि कि उनके पास में दो वक्त खाने की रोटी भी नहीं है, और पाकिस्तान की 40% से ज्यादा अवाम ग सिर्फ चोरी चकारी में नाम क्यू लगा रही है लूट मार चोरी चकारी यही हमारी पहचान क्यूं बन रही है क्या पाकिस्तल ब्रॉप क्राव σक्षा पाकिस्तान में इसमें हकूमत के साथ सार लोगों का भी बड़ा हात है रचीज में और मैं कहते हूं कि सबको कठा ही बदलना है हकूमत ओ, अवाम ओ, कौम ओ, सबको अपने आपको भी बदलना है फिर किसी को ब्लेम करना है और वाकई अफसोस ना के हर चीज जो यहां पर होता इस शेहर लोहोर में पूरे पाकिसान में आखन शेव नहीं है। और जहांभे चली जाएगी नोड़े गंधनी नजर से देखा जाती है। मेरी नजर में सेव नहीं है। मर्दों ने अलाद खराब कुछ मर्द ऐसे हैं जिन्नों ने ऐसे अलाद खराब कर दी हैं कि हर मर्द ऐसी लगता है कि ये भी मर्द ऐसी नजर से हमें देख रहे हैं पाकिस्तान की अवाम चोरियों पर क्यों फोकस कैसी है पाकिस्तान की अवाम यह पता है लेकिन चोरियां इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास खाने को कुछ नहीं है महिंगाई इतनी कर दीवी है एक टाइम का खाना एक घर का अगर 1500 में बनता है तो जो बिचारा 9000-8000 लेता है महीने की तनका वो बंदा कहां जाएगा तो चोरी नहीं करेगा तो उसके तो बच्चे कैसे पलेंगे तो इसलिए चोरियों तक पर आगए में हैं लोग बढ़ना कौन चोर बनना चाहेगा खाना खाने के लिए आज कल अच्छे अच्छे घरों वाले लोग भी लड़के बंदे उटकर चोरियां कर रहे हैं गर में खाना लाना है रात को घी लाना है तो चोरियों पर मजबूर खुद अवाम हुई वी है किसी वज़ा से हुई वी है ना इनने किया गया है मॉल की आपनिंग थी उनका सारा पर नीचर डिस्ट्रॉय किया उनकी सारी प्रॉपर्टें डैमेज की वहां जाकर लड़कियां चेड़ी मॉल की आपनिंग भी नहीं हो पाई है ये पूरा एक मॉब है एक हजूम है जो कंट्रोल में नहीं आ रहा है क्या वज़ाए जाहलियत की पाकिस्तान में तो ज्यादा ही जहालत फैली हुई है कुछ महीने पहले ये वीडियो वाइरल हुई थी कि एक बंदे का एक्सिडेंट हुआ था उसको लोगों ने रेस्क्यू नहीं किया स्वाफ ड्रिंग्स का ट्रक लूट लिया पास ट्रक था ड्राइवर भाग गया था एक्सिडेंट करके यह अवाम का एक वीडियो वाइरल हुई तर्सिले ने पर प्रोपर्टी लूटी है प्रोपर्टी डैमेज की है लड़कियों को चड़ा वहां जाकर और पूरा मौब का है यह यह आम पूरा मन कौम है नई पूरा मन कौम नहीं भी है इस तरह से क्योंके जो नाजाइज है वो नाजाइज है जो चीज गलत की गई है अवाम की तरफ से वो घलत है उसमें ककी का economist57ow जो उंके उंकि ऑष्यून केसा बुरा होता है वो औल्वा है लिकिन जहां वह बड़ी बात है तो यह तो गलत बात है इनकी भूकें जो सामने आ रही है कि कोल्ट रिंग गिरा वे ट्रक है तो उठा लिया तेल कटे कर लिए लेकिन यह कि जहां वो गलत कर रहे हैं वो नचाइज है वो तो गलत है इतना वहां हंगामा था जिस तरह से यहां लिबर्टी के ऐस कगी बूरी के पूरे के पूरे दफार को जला दिया गया था उसी तरीके से हमें वह सारा मॉं बैगा एंन्गि माद नए यह उनकी उप्निंग और हई बड़न के लगते हैं तो क्या इमंज है पाकिसानियों की बाहिर बहुत बुट जदा um इमेंज बनी है क्योंकि हमारे पासपोर्ट को भी रिस्पेक्ट नहीं दी जाती है हम लोगं की चेकिंग जैसे होती है जैसे बंब intrigued hoặc दो कोई रिस्पेक्ट के ऩी जाब्स में ले ले, कहीं ले ले इंडियन्स के साथ हम लोग खड़े होते हैं गार हम वैसे तो रस्पेक्ट दे रहे होते ओंकर दिखा है कि उनको बाध डाउन किया जाता है और समझा जाता है जब हमारे पाकिस्टानी जाकर वहां पर ऐसा कुछ करते हैं तो वह आटोमेटिकली सबका वीजसा धन कर देट है क्योंकि अचाहएं यहां के लोग जाके वहां इलीगल चीज़ें करते हैं और अधिल पा तो कुछ लोग इतने हाइफाइव वहाँ पर हो चुके में फेमस या चिक उन्होंने इंडुस्ट्री स्कूल नहीं है या उनके मुल्क के लिए बहुत काम आ रहे हैं तो वहाँ पर उनकी इज़त बंद भी रही है हमारे चलिंज वाजणी पूरा वीडियो देखने बाद तो मैं यह बोल सकता हूं कि यह चिनना पुरा वीडियो आपने देख लिए वीडियो देखनें बाद में आपकी क्या रहा है कमेंट सख्छन आपकी कमेंट कर सकते हैं और इन उन्होंने गलत कर या पिर यह तक पाकिस्तान था उन्हों उन्हें आप लिए सब कुछ 50 रुपे जिसको सुस्मॉल का नीं पता होगा पा कि यह बार्केटिज तो है अभी जिसको नहीं बी पता था कि पचास की उसको पता लगया तो अब लोग जाएगा लेकन आप समान तो अगए लेकन अब यह तरीके से मुझे तो मुझे लग रही है अब रही है यह कुझे साथ सरे मार्केटिज के लेकन आपाकेटिक लेकन इसको पाकिस्तान के लोग अभा वोगया है भाई यह आधना भी मांग एख दो नंबर वन रूट लिया को अपने धर अधे में नोट लूट्लिया कोर कॉर कमाण्डर लूट लूट लिया मुर्य उसक सब्सक्राइब की टीमिन की आर रिया फिर भी लंबर वन लंबर वन होगा नंबर नी लंबर वन मिल दान सब्सक्राइब एक साथ आप अपना पॉइंट भी जोरू शेयर करेगा इस पर बबाए टेक्या